नमस्कार दोस्तों आज आप लोगों को कुछ अच्छा क्वालिटी में नेपाल का 10 मुखी रुद्राक्स दिखाएंगे और इसके बारे में कुछ डिटेल्स में जानकारी आपको देंगे सबसे अच्छा क्वालिटिका रूद्रक्स ये नेपल का रूद्रक्स कोई बोला जाता है क्योंकि ये नेपल का रूद्रक्स बहुत पावर्फुल होता है चाहे हो कोई भी मुखी का हो, मतलब 5 मुखी, 6 मुखी, 7 मुखी, 8 मुखी, कोई भी हो ये नेपल का रूद्रक्स बहुत पावर्फूल होता है आप लोगों को कभी भी रूद्रक्स पहनने के जरुरत पर जाए तो आप कोशिश कीजेगा हर वक्त कि नेपल के रूद्रक्स लेने का क्योंकि ये बहुत पावर्फूल होता है और जिस काम के लिए आप रुद्रक्स धारन करेंगे वो काम में आपको सबलता मिल गटा दोस्तो नेपाल का जो रुद्रक्स आता है वो थोड़ा महेंगा आता है क्योंकि यह मिलते कम है और मार्केट में और एक तरह का रुद्रक्स भीखता है अगर यह इंदोनिस alan में होता तो प्रॉमिनेंट दिखता नहीं और its size भी छोटा होता इस वीडिएओ में आपको इंदोनिसयान रुद्रक्स दिखाएंगे और इस नेपाल और इंदोनिそう में क्या 2006 छावट pineट में सब बताएंगे वह नेपाल के जैसा प्रोमिनेंट नहीं है, मतलब दस मुखी जो है वह प्रोमिनेंट दिखता नहीं, इसमें सिर्फ एक लाइन डिखता है, दोस्तो अगर आप अप आप उनलाइन में सर्च कीजेगा 10 मुखी रुद्राख्ष को, तो आपको 1000 रुपिया, 15 रुपिया में 10 इंदोनेशानी देंगे क्योंकि वो दस मुखी रुद्रक्स नेपाल का उतना सस्ता में नहीं आता दोस्तों यह देखिए आप नेपाल का दाना कितना बड़ा है और इंदोनेशान दाना कितना छोटा है दोनों नेचरल है लेकिन एक नेपाल का है एक इंदोनेशान का है दोन साइज में छोटा है नेपाल का र gráfic बड़ा साइज में होता है यह जो रूदराक्स आप देखें हैं आप स्दोनेशिया ने नेपाल का रदराकस अभी तो को दिखाता। यह जो नेपाल का रूदराकस देखिये और इसका मुह देखिये पूरा प्रॉमिनेंट सबी रुद्रक्स हमारे पास अवेलेवेल है आप स्क्रीन में दिवावा हर्ट्सेप नंबर पर कॉंटेक्ट कीजिए